नमस्कार मित्रों, गायत्री कॉलेजें, गायत्री विद्यमंदिर, उच्छ माधिमिक विद्याले, सांचोर की ओनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत हैं। प्यारे विद्यारतियों, आज हम गुप्त कालिन, कला, साहित्य और विज्ञान के बारे में पड़ेंगे। आज का ये टॉबिक सही माइने में गुप्त बंस को एक श्वर्ण काल के रूप में या बारत के इस्विष्ट यूप के रूप में दर्शित करता हैं। गुप्त काल के कला, साहित्य और विज्ञान की प्रदानता होने के कारएं। गुप्त काल के तुल्ना युनान के पेरा कलियन यूग से की जाती है। गुप्त में विश्य स्वर से कला, साहित्य और विज्ञान का बोल बाला था। गुप्त राजवन्स के शासर इनके आश्रे दाना थे। और इनके आश्रे में फई पक्रदा के साहित्य आदियों प्रचे गए थे। गुप्त राल में सर्वा देख संस्पित भाश्रा का प्रियुदबर और संस्पित भाशा में ड्रंख लिखे गए थे। जिनमें प्रयाद प्रचस्ति, हरीशें, उदेख गिरी, अभिलेग बेसें, मंदसोर अभिलेग, वद्सबटी और इन सभी में संस्पित को विशेश कोर्ट से लिखा गया हैं। संस्पित भाश्रा का मेंटवर्ट उस समय में अपने आप में विशेश माना जाना था। इसके लग चंद्रभुक्त विक्यमा दित्या अथ्वा चंद्रभुक्त दित्या के दरबार में कवी कालिदास, शुद्रग, विशाखनक्त, आर्यबट, वरामे, ब्रंकुत जैसे कई विद्वानों की जानपरिया मिलती हैं। और इन सभी ने अपने साइट्य ज्यान और विध्यान के मादे से संपुर्ण हारत को विश्व में स्रिश्टा के इस तांपरे बुड़ाया था। अपने इनमें देखते हैं जैसे कवी कालिदास के बारे में। कवी कालिदास ने रितु सहार, अभिज्यान शाकुतलां, रगुपंसां, मेगदूत, विक्रमों वर्षियं, माल विकादरी विक्रम् जैसे सहित्यक नाड़कों पर ग्रद्ध की रजना कीजिए। इसी कालिदास का स्रिश्ट नाविक्ता है। फिर है शुद्रक। शुद्रक का बिच्पटिकम प्रसित ग्रद्धिक। कवी वातसायर ने काम शुत्र पर काम शुत्र ग्रद लिखा था। इसी तरह से विशाकरगत ने मुद्र रर्षस लिखा था। जिसमें उसी स्थम से मोरे शासर चंद्रगुत का बढ़न मता है। कवी वास में स्वप्न वासवगता ग्रद लिखा। और अब एक इंपोर्टेंट ग्रद का नाम आ रहा है। जिसका करी बार एक्जामिक रफना हो जागा। उस ग्रद का नाम है पांच कंकर। और पांच कंकर के लिएक विश्णु सर्मा को महादाना है। यहर एक बहुत रहते हैं जिसमें सर्वादिक जिसका सर्वादिक बार्शाम में अनुवा दुआ है। और सकर पंच कंकर। इसके रहते होने विश्णु सर्मा को महादाना है। इनका भी जन्वा गुप्त काल में आते हैं। पाड़ भी पुत्र में हुआ। और आरे बटने 23 वर्ष की उम्रा में ही पुस्तक लेदी जिसका नाम था आरे बटने ही विश्णु में पहली बात। आरे बटने ही विश्णु में पहली बाद पाई का मान दस्दाया था। गडिक में आपने पाई जिसका अवता 22 बटा साथ। और अगर उसका भी मान निकला गये तो 3.1416 यह मान सरो प्रतम आरे बटती बार दिया गया। उस समय में विश्णु में किसी को भी चाहे इमानी हो चाहे और कोई हो किसी को भी इसकी बारे में प्याने हो नहीं था। सबसे पहले पाई का सिदान बेड़ने वाले लिक्वान है आरे बटती माना था। इन्होंने अपने गरंद में पाई का सभी मान ने उत्ताना किया था। इसके लब खगुल विक्यान के बारे में उस में तरह तरह की ब्राधिया था। कुछ एका मानना था कि खगुल विक्यान उनत नहीं है। प्रत्वी, चंदर, सुर्य, आगी के बारे में कोई विक्यानी जानकर नहीं थी। पर उस समय में आरे बड़ मौले ने यह सिद्धान दिया था कि सुर्य प्रत्वी की और नहीं गूता है। बल्कि प्रत्वी सुर्य की चार और चक्तर लगाती है। बहुत इमें। सरवर्थम आरे बढ़ मौने नहीं कहा था कि प्रित्वी सूर्य की चाह और चखर लगनादी है। इसके लब सूर्य ग्रणा में चंदर ग्रणा थी कवियत यां विग्यारिक निके से आरे बढ़ मौने निया था। इसी कांट से हमारे देश एक पर्थून सेटलेट को दाउंच किया गया था उननीस अप्रेल उननीस की चुटर। रसिया की सहता से उसका नाम है क्यार का गया था आरे बढ़ मौने की लियाद को दाजाराने के लिए। इसी तरह से कभी वरावियन ने जो तीस पर आदा रेका कौन सा ग्रद लेका था। व्रहत संहीता पंच सिदान लेका व्रहत जाता जैसे ग्रद लेके। ये चंत्रवत तु द्विर्दी के दगवारी को ने थे और रिमान ने जोतिस समंदी ग्यान विशेश तोर से दिया था। उस समें जगत में किसी के पास ये ग्यान रही था। उसमें भारत की इन माहान बिखे लिए होने अपने ज्यान से भारत अबस को आलों की इस पूर्ति परदान ना देजिए वो समय इन वराब भीर्जी द्वारा जो सिदान दिया गयता है वो सिदान आज भी जो टीस टेटर में बाना जाता है इसके बाब ब्रह्मभूत की बाद में तो कवी ब्रह्मभूत का जन्मों उच्छेर में पांसों धानों इसकी में बड़ाता है लेकिन इनकी कर्मिस्तली यह वीनमागु बहुत इंपर है जन और चुने में वीनमागु ब्रह्म गुत की जन्मिस्तली माना जाता है और इसलिए आज की वहाँ पर ब्रह्म गुत से दुड़ेवे साख्शें होंदे हैं इनोने अपने गुर्म सिताम है इनके सिताम का नाम बास अगास इनकी उसमें गोरदवा परसन का शिठाम और रसम अलोग वद्रादी और गोर्दवा प्रित्वी किसी भी बस्तु को अपनी हो रहता कर शित्र करती है, इसलिए हम उसे ओपल एक्ट में को बस्तु नीचे आती है, प्यारे कि जाए जिए, यह हमारे ज्यास का गौर्वार्वान की तुष्ण चाल रहा, जिस समय संपुण विश्व में किसी के पास ज्यान तपनिक नहीं थी, उसमें में भारत के महान विद्वानों ने भारत की कीलती में चार चांग दना लिखा काये हो किया, इसी तर्व प्रसित नारगागुंजी जो रशायन सास्त्र केमिस्ट्री की जानका और इन्होंने लौभा, स्वना, चांडी, तामभा, आदी मनीचों का प्रिय उन्हों का निवान के बारे में अपना सिधान दे वो दिया, अर्थार उसमें में भी केमिस्ट्री जानता हों के नारगा जानता है, ठीके, इसके इलावा, महा भारत और रावान जैसे तर्व द्रगते, उनको अंतिग्रूप, लिखे दो फेले लेकिन इसको इसके लगए छे दर्षण की रतना दिए जिलको पारता है शड़ दर्षण, बहुत इक्जाम में, इनके बारे में हमेश्रा एक दर्षण जरूर मिलता है, इसके बारे में शड़ दर्षण की बारे में, इसमें सांखिय दर्षण के प्रणेता मेर्सी कपि, यूद दर्षन के प्रणेता पतंदले, न्याय दर्षन के गोतांग, वेसे सिख दर्षन के कनार, उत्री विमान सा दर्षन के जैमेनी, और उत्तर विमान सा ग्रत के बद्लाइन जी को माना जाता है। ये सड़ दर्षन बारती साइथ के में एक अनमोल विदी माने जाते हैं और इनका उस समय में विशेष मेहत्व भी माना जाता था। तो देखिए, मोटे तोर पर वापस हम इसको देखते हैं, क्योंकि ये अपने आप में बहुत मेहत्वपुन माना जाता हैं। और इन ही कारणों से गुप्त काल को बारत का स्रेश्ट काल कहा जाता हैं। ठीक है। गुप्त काल के कलाश शाहित्यां और विज्ञान की उनती अधिक्ति इस कारण से गुप्त यूग की दूलना हैं, वो युनान के पैरा क्लियन यूग से की गूए। किसे की कई मित्रों पैरा क्लियन यूग से और संस्कृत में सरवादिक रचना यह वो इसी काल में हुई थी। प्रयाग प्रसस्ती, उदे गिरी लेग, मंद सोर लेग, ठीक है, क्याद कर लेना, प्रयाग प्रसस्ती के रचेता हरिश हैं, उदे गिरी लेग के वीर सेंथ, और मंद सोर लेग के वद्सल बट्टी। इसी तरह कली कालिदास की गरंद, अभिज्यान शाकुंदलम, मेग लूद, रगुगांसर और प्रेतु सहार माल विकार्गनी पित्रव जिसे कई गरंद लेगे, शुद्रक्का, मुरेचकटिका, वादसयान, खाम शुद्रक, विशाकालत, मुद्रा बाक्सस, बास, स्वप्न वासवदत्त, एं विश्नु सर्मा ने पंच कंत्र नामग प्रसित गरंद लेकां था है, आर्यवट मोद्रे ने प्रत्वी के गुर्णन, सूर्य चंद्र के गरंद, वह पाई का सिदान दिया था, बहुत इंपोर्टेंट है, पाई, पाई का मदवता है, ब बरागत, बाईस मदा, सांथ, इसका पुरा सिदान थे, आर्यवट मोद्रे ने दिया, इसके इलावा, गलत प्रांदिया दूर करते वए, उन्होंने प्रत्वी, सूरी के चारवर चक्र लगाती है, ये सिदान दिया, सूरी चंद्र क्रेंड की प्रांदिया दूर की, इसी तरव ब्रांद में ने, 34 विध्या शम्रद की गरन्त, ब्रैस सहीता लीचन्त, और कभी ब्राम गुग्त, जिनका तो हमारे जिवन से हमारे प्रणोषी बिनमाली के माने जाते हैं, तो ब्राम गुग्त जी की जन्मस्तनी तो उच्छेन मानते हैं, लेकिन गर्मस्तनी वुट 味नौना में जन्होंने नूटन से पहले गूर्तवा घर्षम विद्धान का सिताम दिया दश्मलों का सिताँ विद्धान दिया और नागरजुन प्रसिफ केमेश्ट्री की जानकार थी रसयान की जानकार थी और योने इपिन रसायनों का मिश्रण करने का सिधान देवो दिया था। इसी तरह शर दर्षन एक्जाम में अजिसाब पुझे जाते हैं शर दर्षन में सांख्य दर्षन की प्रनेता कपी, योग दर्षन की प्रनेता, पतंजली, न्याय दर्षन की, गोतम, वेसेशिक प्रनार, पूर विमान साके, जैमेनी, उत्तर विमान साके, बद्रायन, यह आप सबी इनको याद कर लेना, यह बहुत इंपोर्टेंट मना जाता हैं। इन तमाम कार्णों से गुप्त काले वो श्रिष्ट काल मना जाता हैं। थेंक्यू।